नमस्कार दोस्तों हमारे इस चैनल में आप सबका स्वागत है एक काथा में कितना डिसमिल इसको जानेंगे एक काथा में कितना डिसमिल बिक्री कैसे होता है डिसमिल में या इसकार मीटर में या इसकार फोट में दोस्तों हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बिल का इकन को क्लिक कर देजिए आएए देखते हैं एक काठा में कितना डिसमेल एक काठा बराबर 100 स्क्वाइर मीटर जहां होता है वहां इतना भी होता है और एक काठा बराबर 76.89 स्क्वाइर मीटर भी होता है चाहे जितना भी हो आप डिभाइड किजिएगा एक डिसमेल एक डिसमेल बराबर 40 स्क्वाइर मीटर अब एक काठा में कितना डिसमेल जानने के लिए 100 मीटर को लेते हैं एक काठा बराबर 100 बाइ 40 बराबर 2.5 डिसमेल इतना होता है चाहे जितना भी काठा हो जितना को भी डिसमेल कहते हूं उससे डिभाइड कर देंगे तो डिसमेल में निकल आएगा डिसमेल से डिभाइड करेंगे तो दूसरा है एक काठा एक काठा बराबर 66.89 विश्कार मीटर है वहां के लिए 40 से डिभाइड कर देजिए तो हो जाता है एक डिसमलाव 6,7,2,2,5 डिसमेल डिभाइड कर लेजिएगा इतना होता है बहुत ही आसान है दोस्तों इसको जदी वर्ग फूट में रहेगा फिर भी आप जानेंगे सबसे पहले आप वर्ग को जानिए वर्ग मीटर को जानिए एक वर्ग मीटर बराबर एक मीटर बराबर होता है फूट में 3,2,8 फूट अब एक मीटर में कितना वर्ग फूट इसको जानने के लिए से यहां पर रख दिजिए तीन दसमलो दो आट वर्ग बराबर तीन दसमलो दो आट गुवित तीन दसमलो दो आट बराबर हो जाता है केलकुलेट कर लिजिए 10 दसमलो साथ पाँच आट वर्ग फूट स्क्वाइर फूट इस परकार से इप 10 दसमलो साथ पाँच आट को 40 से मल्टिपर कर दिजिए और 100 से मल्टिपर कर दिजिए और जैसे भाग किये हैं वैसे भाग कर दिजिए इससे भी जो है 2 दसमलो पाँच डिसमल ही निकलेगा एक आठ पराबर 100 स्क्वाइर मीटर वाला और सट कुछर है बिक्री कैसे होता है डिसमिल में या स्क्वाइर मीटर में या स्क्वाइर फूट में दोस्तों एक डिसमील बरावर 0.004 हेक्टेर होता है, आप डिसमील में बात कीजे या स्क्वायर मीटर में बात कीजे, लेकिन आपका जो इंतरी होता है इधर, वो जो है हेक्टेर में ही होता है, रेट आप डिसमील में लगाईए या इसकार हुई टर में लगाईए, लेकिन जब इंतरी होगा, आपका जो है हेक्टेर में ही इंतरी होगा, डिसमेल में आप डिसाइज किये हैं कि इतना डिसमेल बराबर इतना तो आपका एक डिसमेल बराबर 0.004 hectare होता है उस हिसाएफ से आपका खरदी बिक्री होगा तो आपका hectare में ही इंतरी होगा दोस्त हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब किजिए और बेल का एकन को कलिक कर देंजे धन्यवाद